hello दोस्तों namskar, मैं आप लोग के लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूं कि जो कि बहुत इंटरेस्ट होने वाला है। दोस्तों अगर हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबाकर उसे ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को देखने के लिए मिल जाए। दोस्तों मैं आज वीडियो में बात करेंगे कि redmi note 10s में ऑटोमेटिक Call Recording kaise lagaye। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, बीच में स्किप मत करना वरना आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सिंपली आप लोग को अपना इस तरह से सेटिंग ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे सर्च सेटिंग में लिख देना कॉल रिकॉर्ड। कॉल रिकॉर्ड लिखने के बाद दोस्तों आप लोग को इस तरह से कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपली आप लोग को यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे देखने के लिए मिल जाएगा Call Recording. तो सिंपली आप लोग को यहाँ पे Call Recording पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे देखने के लिए मिल जाएगा कॉल रिकॉर्डिंग नोटिफिकेशन। और दोस्तों आप लोग को यहाँ पे सेकंड नंबर पे देखने के लिए मिल जाएगा रिकॉर्ड कॉल से ऑटोमेटिक कॉल। तो सिंपली आप लोग को इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों अब, अब आपके फ़ोन पे कोई भी अगर कॉल करेगा, आप जैसे उसको कॉल को रिसीव करेंगे तो आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक Call Recording चालू हो जाएगा। तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट हो तो हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां पे हमसे बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।